नमस्कार दोस्तों, Knowledge मंडली में आप सभी का स्वागत है। आपकी तैयारी को आगे बढ़ाते हुए हम बिल्कुल एक नई सीरीज कर रहे हैं जिसमें अध्ययन किया जा रहा है solved paper of AC, ASO, LDC, stenographer, MTS, mess helper जो कि कंडक्ट किए गए थे नवोदय विद्यालय के द्वारा। तो जो रिसेंट क्वेश्चन पेपर है उनका क्या ट्रेंड है, किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, इस पर हम चर्चा कर रहे हैं और ये आगामी परीक्षाओं के लिए इम्पोर्टेंट हो सकते हैं, जैसे कि DC, AC, principal, vice principal, SO, ASO, OS, UDC, LDC, KVS, NVS, EMRS, NCT conducted by UPSC, limited departmental examinations. अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि Knowledge मंडली पर ऑथेंटिक और रिलायबल कंटेंट है आपके अवेलेबल करवाए जाते हैं। यहाँ पर कोई भी बरगलाने का काम नहीं है, कहीं से भी इधर उधर से चीजें उठा करके नहीं डाली जा रही हैं, बिल्कुल ऑथेंटिक कंटेंट है वो प्रोवाइड किए जा रहे हैं। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और आगामी परीक्षाओं के लिए अपने आप को प्रिपेयर करिए मेरे साथ में, Knowledge मंडली के साथ में। आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कंप्यूटर पर बेस्ड क्वेश्चंस हैं और कंप्यूटर से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस हैं मेरे चैनल पर पहले से ही अवेलेबल हैं, परंतु जो स्टेनोग्राफर के एग्जामिनेशन में नवोदय विद्यालय ने क्या क्वेश्चन पेपर क्वेश्चन पूछे थे कंप्यूटर पर आधारित और बिल्कुल एक नया ट्रेंड देखने को मिला है, वो भी मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके के क्वेश्चंस में बदलाव किए गए हैं। यहाँ पर पैसेज पर आधारित क्वेश्चन पूछे गए हैं, वो क्या है, पैसेज पर आधारित क्वेश्चन कंप्यूटर में कहाँ से किस तरीके से आने शुरू हो गए, तो ये सारी चीजें भी हम वीडियो में आगे देखेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक देखें। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला question, to rename a folder which of the following can option oblique options be exercised. अगर आपको कोई फोल्डर रीनेम करना है तो क्या करना होगा। यहाँ पर कुछ सेंटेंस दिए हैं, पहला देख लेते हैं। Click on the folder and wait for a second, then click again to enter the preferred name in the editable text field. Second, right click on the folder and select rename option from the drop down menu. Third, in file explorer press Windows key plus E. तो कौन कौन से सेंटेंस है फाइल को रीनेम करने में सही होंगे, तो यहाँ पर हिंदी अर्थ भी देख लेते हैं। किसी फोल्डर को रीनेम करने के लिए निम्न में से किन विकल्प विकल्पों का उपयोग किया जा सकता है, इनमें से कौन कौन से सही हो सकते हैं। ऑप्शन देख लेते हैं। A only one, B first and second both, C only second, D first second and third. सही उत्तर इसका हो जाएगा B first and second both. अगर कोई फोल्डर को आपको रीनेम करना है तो रीनेम करने के लिए पहला देख लेते हैं, click on the folder and wait for a second, then click again to enter the preferred name in the editable text field.
तो फोल्डर पे आप क्या करेंगे, फोल्डर पे क्लिक करेंगे और इंतजार करेंगे और उसके बाद में रीनेम बटन पर क्लिक करके आप क्या कर सकते हैं, फोल्डर को रीनेम कर सकते हैं, नाम बदल सकते हैं। सेकंड है right click on the folder and select rename option from the drop down menu. तो यहाँ पर राइट क्लिक करके और ड्रॉप डाउन मेनू में आप क्या कर सकते हैं, रीनेम ऑप्शन को क्लिक करके फोल्डर को रीनेम कर सकते हैं। तो दोनों पॉइंट हैं वो ठीक हो जाते हैं, हमारा सही उत्तर हो जाएगा बी। अगला सवाल देख लेते हैं second, what is the full form of RTOS? RTOS का पूर्ण रूप क्या है? इनमें से हमें देखना है कि आरटीओएस है उसका फुल फॉर्म क्या हो जाएगा। Option A run time operating system, B runner time operating system, C round time operating system, D real time operating system. तो सही उत्तर क्या होगा इसका? बी होगा, रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम होगा। आरटीओएस का मतलब होता है रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम। हमारा आंसर हो जाएगा D. Question number third, which of the following disk is best for making frequent backups? लगातार बैकअप बनाने के लिए इनमें से कौन सी डिस्क सबसे अच्छी होती है? आपको फ्रीक्वेंट बैकअप्स लेने हैं तो कौन सी डिस्क तैयार करनी होगी? ऑप्शन देख लेते हैं, A C D ROM, B C D R W, C C D R, D DVD ROM. सही उत्तर हमारा हो जाएगा बी सी डी आर डब्ल्यू। अगर आपको फ्रीक्वेंट बैकअप लेना है, बैकअप स्टोर करना है तो सी डी आर डब्ल्यू हम यूज करेंगे। सही उत्तर हमारा हो जाएगा बी। और Knowledge मंडली डिस्प्ले बोर्ड है, आपसे कुछ कहना चाह रहा है और डिटेल में भी कुछ बताना चाह रहा है। देख लेते हैं Knowledge मंडली डिस्प्ले बोर्ड है आपको क्या बताना चाह रहा है। Knowledge मंडली डिस्प्ले बोर्ड सभी जो C D ROM, C D R W, C D R, D V D ROM, इनके क्या मतलब है Knowledge मंडली डिस्प्ले बोर्ड पर देख लीजिए। A compact disk read only memory, C D ROM is a read only disk. तो यहाँ पर सी डी रोम का मतलब क्या होता है? A compact disk read only memory है जिसको आप सिर्फ रीड कर सकते हैं, उसमें एडिट नहीं कर सकते। तो इसका फुल फॉर्म क्या हो जाएगा सी डी रोम का? A compact disk read only memory. Second में सी डी आर डब्ल्यू का मतलब क्या है? A compact disk rewritable C D R W is an erasable disk that can be reused. तो यहाँ पर लगातार फ्रीक्वेंट बैकअप्स लेने हैं तो सी डी आर डब्ल्यू यूज कर रहे हैं, क्योंकि ये क्या है, रीराइटेबल डिस्क है जिसको आप बार-बार रीराइट कर सकते हैं, रीयूज कर सकते हैं, इसलिए सी डी आर डब्ल्यू है उसको लगातार बैकअप लेने के लिए तैयार किया जाता है, यूज किया जाता है। थर्ड है सी डी आर का मतलब क्या है? A compact disk recordable. C D R is a writable once read multiple W O R M disk, मतलब सी डी आर है उसको आप एक बार राइट कर सकते हैं परंतु बार बार रीड कर सकते हैं, तो सी डी आर का मतलब भी कई बार पूछ लिया जाता है। और डीवीडी रोम का मतलब क्या होता है? DVD ROM stands for digital versatile disc read only memory. A read only DVD is used to store the files permanently which can not be changed. तो यहाँ पर ये रीराइटेबल नहीं है, ये भी क्या है, पढ़ने के लिए एक बार राइट होने के बाद में उसको बार बार यूज किया जा सकता है। डियर फ्रेंड्स, आपकी परीक्षा में इस तरीके के बहुत सारे क्वेश्चंस हैं वो पूछ लिए जाते हैं। सी डी रोम का भी मैंने आपको मतलब बताया है, सी डी आर डब्ल्यू जो कि हमारा आंसर हो रहा था, और सी डी आर है वो उसका मतलब भी बताया, डीवीडी रोम का भी मतलब आपको मैंने बताया। तो ये क्वेश्चंस हैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकते हैं क्योंकि आपकी परीक्षा में कंप्यूटर से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस हैं वो पूछे जाएंगे, बेसिक कंप्यूटर नॉलेज से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं वो पूछे जाएंगे। देख लेते हैं अगला सवाल 4, in M S PowerPoint which is a viewing mode that has no colours only shades of grey. M S PowerPoint में कौन सा एक व्यूइंग मोड है जिसमें कोई रंग नहीं होता है, केवल धूसर ग्रे रंग के शेड होते हैं, मतलब कि कोई भी कलर नहीं होता है, सिर्फ ग्रे कलर आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पर इसको हम क्या बोलते हैं, कौन सा मोड बोलते हैं, व्यूइंग मोड कौन सा बोलते हैं। ऑप्शन देख लेते हैं, A grey scale, B grey shade, C grey view, D grey shadow. तो यहाँ पर सही उत्तर हमारा हो जाएगा ए, ग्रे स्केल बोलेंगे। ग्रे स्केल बोलेंगे जहां पर कि एम एस पावर पॉइंट में एक व्यूइंग मोड है जिसमें कोई रंग नहीं होता है, केवल ग्रे रंग के शेड होते हैं, तो उसको हम बोलते हैं ग्रे स्केल बोलते हैं। सही उत्तर हो जाएगा A. Question number 5, which of the following is a type of operating system. तो यहाँ पर ऑपरेटिंग सिस्टम दिए हैं, पहला है time sharing operating system, second distributed operating system, third network operating system. तो इनमें से क्या ये ऑपरेटिंग सिस्टम है या नहीं है, हिंदी अर्थ देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम का एक प्रकार है, क्या तीनों ऑपरेटिंग सिस्टम है या कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है। ऑप्शन देख लेते हैं, A only first, B first second and third, C only third, D first and second. सही उत्तर हो जाएगा हमारा B, first second and third, तीनों ही ऑपरेटिंग सिस्टम है। टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम है, साथ में डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम है और नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम है, मतलब कि तीनों ही ऑपरेटिंग सिस्टम है। हमारा उत्तर हो जाएगा B. Next question 6, which of the following represents the function of the search box in the file explorer window. तीन सेंटेंस दिए हैं, कौन कौन से सही होंगे। पहला सेंटेंस देख लेते हैं, searching for a file in an active folder. Second.
Second, searching a file in all subfolders within an existing folder. Third, searching a file or folder across the computer. निम्नलिखित में से कौन सा फ़ाइल एक्सप्लोरर विंडो में सर्च बॉक्स के कार्य को निरूपित करता है? तो इनमें से कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन देख लेते हैं। A only first, B first second and third, C only third, D first and second both. Correct answer will be B first second and third, तीनों ही सही है। यहाँ पर function of search box in the file explorer window, तो पहला यहाँ पर है searching for a file in an active folder, ये भी ठीक है। सेकंड है searching a file in all sub folders within an existing folder. Third searching a file और फोल्डर अक्रॉस द कंप्यूटर, तो तीनों चीजें हैं वो फाइल एक्सप्लोरर में सर्च की जा सकती है। सही वो हमारा उत्तर हो जाएगा B. Next question seven, the main part of a computer system consisting of a memory unit, a control unit and an arithmetic logic unit made up of what is it called? तो मेन पार्ट है जिसमें मेमोरी यूनिट है, कंट्रोल यूनिट है, अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट है, मतलब कि ये सारी चीजें हैं पाई जाती हैं। तो उस मेन पार्ट को क्या कहते हैं, हिंदी अर्थ देख लेते हैं। कंप्यूटर सिस्टम का मुख्य भाग जो कि मेमोरी यूनिट, कंट्रोल यूनिट और अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट ALU से मिलकर बनता है, क्या कहलाता है, उसको क्या बोलते हैं, इन सब चीजों से मिलकर के मेन पार्ट बनता है। तो ऑप्शन देख लेते हैं। A micro processor, B CPU, C भंडार device, D random access memory. तो सही उत्तर हमारा हो जाएगा बी सीपीयू। सीपीयू कहते हैं इसको, माइक्रो प्रोसेसर नहीं बोलेंगे, स्टोरेज डिवाइस भी नहीं बोलेंगे, रैंडम एक्सेस मेमोरी भी नहीं कहेंगे, जिसमें सभी चीजें हो, मेमोरी यूनिट हो, कंट्रोल यूनिट हो, अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट भी होनी चाहिए। तो सारी चीजें हैं वो किस में पाई जाती हैं, सीपीयू में पाई जाती हैं। और डियर फ्रेंड्स जल्दी से कमेंट कर दीजिए, सीपीयू का फुल फॉर्म जल्दी से आपका कमेंट यहाँ पर आ जाना चाहिए। सीपीयू का सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है आप कमेंट कर दीजिए, क्योंकि बहुत बार ऐसा क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है, सीपीयू का फुल फॉर्म पूछ लिया जाता है, तो आपके कमेंट आ जाने चाहिए। सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा B. Question number eight, which type of operating system manages a group of independent computers and keeps them as a single computer displays? किस प्रकार की ऑपरेटिंग सिस्टम स्वतंत्र कंप्यूटरों के समूह का प्रबंधन करती है और उन्हें एक ही कंप्यूटर के रूप में प्रदर्शित करती है, तो उसको ऑपरेटिंग सिस्टम को क्या बोलते हैं? ऑप्शन देख लेते हैं। A batch operating system, B distributed operating system, C multitasking operating system, D time sharing operating system. सही उत्तर हमारा हो जाएगा बी डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम। जहां पर ऑपरेटिंग सिस्टम है जहां सब कंप्यूटरों के समूह का प्रबंधन करती है और उन्हें एक ही कंप्यूटर के रूप में प्रदर्शित करती है। मतलब कि एक ग्रुप होता है कंप्यूटर्स का और उसको एक ही कंप्यूटर के रूप में प्रदर्शित किया जाता है। इसको हम क्या बोलते हैं? डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम बोलते हैं। सही उत्तर हमारा हो जाएगा B. Question number nine, in MS Word 2010, in which tab of the ribbon menu zoom in and zoom out buttons are present? MS Word 2010 में रिबन मेनू के किस टैब में जूम इन और zoom out, zoom in and zoom out button मौजूद होते हैं? तो वो रिबन मेनू है वो कहाँ पर है जहां पर कि ये जूम इन और जूम आउट बटन है आपको दिखाई देंगे। मैं आपको बता दूं कि रिबन मेनू है वो इस तरीके का यहाँ पर रिबन मेनू बना होता है जिसमें बहुत सारी चीजें इस तरीके से दिखाई जाती हैं। तो कौन सी चीज में ये जूम इन और जूम आउट बटन पाए जाते हैं? ऑप्शन देख लेते हैं। A view, B design, C layout, D insert. किसमें पाए जाएंगे जूम इन और जूम आउट बटन? तो सही उत्तर हमारा हो जाएगा ए, व्यू में आपको ये मिल जाएंगे, जूम इन और जूम आउट बटन है वो मिल जाएंगे। मैंने बताया कि यहाँ पर रिबन बट, रिबन मेनू होता है जहां पर व्यू में आप जाएंगे तो वहां क्या मिल जाएगा आपको, जूम इन और जूम आउट बटन मिल जाएगा। सही उत्तर हो जाएगा हमारा A. Question number ten, in which of the following places touch screen kiosk displaying information in public places are not there? तो बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन है और लॉजिकल भी है कि आपको समझना है सार्वजनिक स्थानों पर सूचना प्रदर्शित करने वाले टच स्क्रीन कहां पर नहीं पाए जाते हैं। ऑप्शन देख लेते हैं। A government and corporate buildings, B shopping mall, C airport, D home. Correct answer is D home. Home मतलब घर है, वो सार्वजनिक स्थान नहीं है और इसके लिए सार्वजनिक टच स्क्रीन भी घर पर नहीं लगेंगे। तो निश्चित रूप से आसान क्वेश्चन है और लॉजिकल भी है कि घरों में सार्वजनिक टच स्क्रीन है वो नहीं लगाए जा सकते, बाकी जगह लगेंगे। गवर्नमेंट एंड कॉरपोरेट बिल्डिंग्स है यहाँ पर भी लग सकते हैं, शॉपिंग मॉल में भी लगेंगे, एयरपोर्ट में भी लगेंगे, क्योंकि ये सारे पब्लिक प्लेसेस है, सार्वजनिक स्थान है। परंतु घर है वो सार्वजनिक स्थान नहीं है, इसलिए टच स्क्रीन कियोस्क है वहां पर नहीं लगेंगे। हमारा सही उत्तर हो जाएगा डी। अगला सवाल 11, which of the following is the best option for storing large software application files? बड़ी सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन फाइलों को स्टोर करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सबसे अच्छा है? ऑप्शन देख लेते हैं। A C D ROM, B C D R W, C C D R, डी डीवीडी रोम। तो इससे पहले इनका मीनिंग हमने समझ लिया था, C D ROM, C D R W, C D R और डीवीडी रोम क्या होते हैं, इनके बारे में चर्चा कर चुके थे। सही उत्तर हमारा हो जाएगा D, DVD ROM. DVD ROM है वो लार्ज सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन को स्टोर करने का एक तरीका है, जहां पर हमने चर्चा करी थी कि डीवीडी रोम है रीड ओनली मेमोरी है, जहां इसको रीराइट नहीं किया जा सकता है, रीयूज किया सक, जा सकता है, बार बार आप उस कंटेंट को देख सकते हैं परंतु इसको चेंज नहीं किया जा सकता। तो वो जो कंप्यूटर जो सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन फाइल है उनको स्टोर करने का सबसे अच्छा तरीका है डीवीडी रोम है। सही उत्तर हो जाएगा D. Question number 12, what will be the result of the given Microsoft Excel formula when it is applied to the given sample worksheet? तो यहाँ पर एक सैंपल वर्कशीट दी गई है जहाँ आप एक्सेल वर्कशीट है इसको देख सकते हैं। यहाँ लिखा हुआ है file, home, insert, page layout, formulas और ये आगे बहुत सारी चीजें दी गई है। यहाँ पर पेस्ट, कट, कॉपी, फॉर्मूला और ये इसमें फॉन्ट भी दिया गया है, साइज दी गई है और बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, क्लिपबोर्ड, बहुत सारी चीजें दी गई है। इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ ये रो दी गई है, रो में बताया गया A B C D E बताया गया है और यहाँ पर कॉलम नंबर दिए one two three four five six तक दिए हैं। तो एक सैंपल वर्कशीट दी गई है, तो इसमें हिंदी अर्थ देख लेते। दिए गए माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल सूत्र का परिणाम क्या होगा जब इसे दिए गए सैंपल वर्कशीट पर लागू किया जाता है, तो वो फॉर्मूला देख लेते हैं। Equal to average colon B one है, कोलोन बी टू है, कोलोन बी थ्री है, कोलोन बी फोर है, कोलोन बी फाइव है। तो इनका एवरेज है वो क्या आएगा, ये फॉर्मूले से क्या निकल के आएगा, तो आप इसको कैलकुलेट करके देख सकते हैं। कोलोन बी वन में 90 है, उसके बाद में कोलोन बी टू में 85 है, कोलोन बी थ्री में 80 है और कोलोन बी फोर में 75, कोलोन बी फाइव में 70 है। तो इसका टोटल हो रहा है 400 और 400 को आप डिवाइड करिए, क्योंकि कितने कोलोन है यहाँ पर, एक दो तीन चार और पांच कोलोन है, तो इसको आप डिवाइड कर लीजिए। उसका योग है उसको टोटल संख्याओं से भाग देते हैं तो पांच संख्याएं हैं, यहाँ आ जाएगा आपका 80। तो उत्तर क्या हो जाएगा आपका 80 हो जाएगा। यहाँ पर ऑप्शन दिए 85, 80, 70, 75, तो उत्तर आपका हो जाएगा 80, बी हो जाएगा उत्तर, बी उत्तर यहाँ पर सही हो जाएगा। और इस तरीके के आपको मैनुअली इसको करने की जरूरत नहीं होती है, आप एवरेज पर दबाएंगे, आप ये फार्मूले लगाएंगे तो तुरंत ही एवरेज निकल के आ जाएगा, इक्वल टू एवरेज और ये कर करके आप लिखेंगे तो तुरंत ही आपका आंसर आ जाएगा, 80 आ जाएगा। तो सही उत्तर हमारा हो गया बी।
Question number 13, in shortcut folders there is always an arrow at the dash corner of the folder icon. Shortcut folder में फोल्डर आइकन के डैश कोने पर हमेशा एक तीर होता है। तो जो शॉर्टकट फोल्डर होता है, शॉर्टकट फोल्डर है, मान लीजिए यहाँ पर शॉर्टकट फोल्डर है, ये Knowledge मंडली शॉर्ट, शॉर्टकट फोल्डर है, तो इस पर एक तीर बटन होगा, तो बटन देख लेते हैं। ऑप्शन में यहाँ पर बॉटम लेफ्ट, लोअर लेफ्ट होगा, B top right, upper right होगा, C bottom right, D top left, upper right left. तो यहाँ सही उत्तर क्या हो जाएगा? A bottom left lower left हो जाएगा। तो बॉटम लेफ्ट में यहाँ पर एक एरो बटन होगा, यहाँ पर एक एरो बटन है, वो इस तरीके का एक एरो बटन है, वो आपको दिखाई देगा। यहाँ आप इस तरीके का एक एरो बटन है वो दिखाई देगा, इस तरीके का एक एरो बटन है वो लोअर लेफ्ट साइड में आपको दिखाई देगा। अगर ये क्या है, शॉर्टकट, शॉर्टकट फोल्डर है तो यहाँ पर एक एरो दिखाई देगा लोअर लेफ्ट में, मतलब बॉटम लेफ्ट में दिखाई देगा। तो मतलब कि क्वेश्चन है वो बिल्कुल जनरल क्वेश्चंस है, बेसिक है और डेली यूज में आप ध्यान करेंगे तो डेली यूज में जो क्वेश्चन है वो पूछे जाते हैं। आपने इससे पहले वर्कशीट देखा, वर्कशीट में आप एवरेज करते हैं तो एवरेज में वहाँ फॉर्मूला क्या लगेगा, वो सिंपल सी बातें हैं, वो पूछी गई है और यही फिर क्या है इम्पोर्टेंट बन जाती है। अगर हम नहीं जानते हैं तो मुश्किल हो जाता है। सही उत्तर यहाँ पर हो रहा है A. Next question 14, which tab of the ribbon menu in MS PowerPoint 2010 helps to add new slide? MS PowerPoint 2010 में रिबन मेनू का कौन सा टैब नई स्लाइड जोड़ने में मदद करता है? तो यहाँ पर आप देखेंगे ये रिबन मेनू है, इस तरीके का दिखाई देगा, इसके नीचे एड्रेस बार होगा। तो ये रिबन मेनू है, तो इसमें रिबन मेनू में बहुत सारी चीजें होती हैं। ये रिबन मेनू हो जाएगा और ये एड्रेस बार हो जाएगा, ये एड्रेस बार हो जाएगा। तो रिबन मेनू में कौन सा टैब होगा जहाँ पर कि आप नई स्लाइड जोड़ सकते हैं, न्यू स्लाइड ऐड कर सकते हैं। ऑप्शन देख लेते हैं, A design, B home, C animation, D file. तो सही उत्तर हमारा हो जाएगा होम। होम मेनू पे आप क्लिक करिए तो वहां आगे आपको मिल जाएगा, न्यू स्लाइड ऐड आ जाएगा। तो सही उत्तर यहाँ पर क्या हो रहा है, बी होम। रिबन मेनू के होम टैब पर आप क्लिक करेंगे तो न्यू स्लाइड ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा। सही उत्तर होगा B. Question number 15, what is Microsoft Windows? Microsoft Windows क्या है? ऑप्शन देख लेते हैं, an operating system, B database program, C application software, D a microprocessor. तो माइक्रोसॉफ्ट विंडोज है क्या चीज है? ऑप्शन देख, सही उत्तर हमारा हो जाएगा A an operating system. Microsoft Windows an operating system है, मतलब कि माइक्रोसॉफ्ट विंडोज है एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। सही उत्तर हमारा हो जाएगा A.
Question number 16, what is batch operating system? Batch operating system क्या है? Next question 16, what is batch operating system? Batch operating system क्या है? तो ऑप्शन में से हमें पता लगाना है कि बैच ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है। ऑप्शन देख लेते हैं। A, it is an operating system where one computer system performs one process after another. To do this, two or more processes or programs are started simultaneously. B, it is a type of operating system that connects multiple people on different terminals and allows them to share and use a particular system at the same time. C, it is a special operating system which is to be embedded in the hardware configuration of the system has been designed. D, it is an operating system where there is no direct communication between the computer and the user. तो सही उत्तर यहाँ पर क्या हो जाएगा? डी, बैच ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होगा? It is an operating system where there is no direct communication between the computer and user. जहां कोई भी कंप्यूटर और यूजर के बीच में डायरेक्ट कम्युनिकेशन नहीं होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं? बैच ऑपरेटिंग सिस्टम बोलते हैं। सही उत्तर हमारा हो जाएगा D. Move to question number 17. In MS Excel, which of the following method cannot be used to edit the contents of a cell? MS Excel में सेल की सामग्री को संपादित एडिट करने के लिए निम्नलिखित में से किस विधि का उपयोग नहीं किया जा सकता है? तो कौन सी विधि है जिसको आप एडिट करने में MS Excel में नहीं यूज कर सकते? ऑप्शन में से देख लेते हैं। A, editing contents from the formula bar, B, double clicking on a cell, C, pressing the F2 key, D, press Alt plus enter. तो सही उत्तर हमारा हो जाएगा D, press Alt plus enter. मतलब कि आप कोई भी कंटेंट को एडिट करना चाह रहे हैं MS Excel में तो बाकी चीजें ठीक है। Editing content from the formula bar, formula bar है, आपको पता है कि एक्सेल सीट है तो यहाँ पर रिबन मेन्यू होगा, इसके बाद में ये तो आपका रिबन मेन्यू हो गया, यहाँ पर फॉर्मूला बार भी चलता रहेगा नीचे, एड्रेस बार के नीचे, एड्रेस बार के नीचे यहाँ फॉर्मूला बार चलते रहेगा। तो फॉर्मूले बार में आप एडिट कर सकते हैं, कोई भी लिखा हुआ है यहाँ फॉर्मूले में आप जो भी लिखना चाहते हैं, एडिट करना चाहते हैं वो चेंज हो जाएगा। बी में देखेंगे double clicking on a cell, अगर आपने वो सेल में लिख रहे हैं तो कोई भी सेल में डबल क्लिक कर दीजिए तो वो यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे तो भी आप एडिट कर सकते हैं। और सी में pressing the F two key, F two key करके और इसको प्रेस करके भी आप एडिट कर सकते हैं, परंतु एल्ट प्लस एंटर करेंगे तो आप एडिट नहीं करेंगे। और यहाँ समझ लेते हैं एल्ट प्लस एंटर का मतलब क्या होता है। Knowledge मंडली डिस्प्ले बोर्ड है वो आपको बता रहा है। यहाँ सही उत्तर हमारा डी हो रहा है, एल्ट प्लस एंटर, जिससे आप एडिट नहीं कर सकते। Knowledge मंडली display board saying about alt plus enter Alt plus enter is known as manual line break in Excel. It's what you use when you want to have text show in multiple lines regardless the width of the column. तो यहाँ पर आप Alt plus enter दबाएंगे तो क्या हो जाएगा, मान लीजिए यहाँ इस तरीके की रो बनी हुई है, तो आपने ये रो और ये कॉलम है, ये रो और कॉलम है, तो कोई भी चीज में जहां जिस कॉलम में आप लिख रहे हैं, यहाँ पर मान लीजिए ए लिख रहे हैं और आपने Alt plus enter दबा दिया तो इसके आगे नहीं लिखा जाएगा, इसके नीचे लिखे जाएगा, तो ये कॉलम या रो की विड्थ को बढ़ा देगा, उसमें नीचे लाइन आ जाएगी। तो ये मतलब होता है Alt plus enter का। सही हमारा उत्तर हो रहा था डी। देख लेते हैं अगला सवाल 18, What will be the result of the given Microsoft Excel formula when it is applied to the sample worksheet below? तो यहाँ पर ये फॉर्मूला है equal to sum bracket B one colon B two column B three column B four column B five. तो इसका मतलब क्या होता है इस फॉर्मूले बार का, यहाँ पर यहाँ इस फॉर्मूले का क्या मतलब होता है, ये सैंपल शीट दी है आपको, एक्सेल वर्कशीट दी है, फाइल होम इंसर्ट प्रो पे ले, पेज लेआउट फॉर्मूलाज और यहाँ पेस्ट, ये आपके आप फॉन्ट आ गए, यहाँ साइज आ गई और इस तरीके से ये चीजें हैं वो बताई गई हैं। और यहाँ कॉलम में दिया है 90, 85, 80, 75, 700। तो इससे पहले हमने इनका टोटल कर लिया था, क्या टोटल आ रहा था, यहाँ 400 आ रहा था। और इसको आप फॉर्मूला लगा करके फॉर्मूला लगाएंगे इसका सभी का, इनका टोटल आपको करना है तो क्या करना होगा, आपको फॉर्मूला लगाना होगा और लिखना होगा सम, और इसको ब्रैकेट में लिखिए कि कहाँ तक के आपको सम चाहिए, B one colon B two colon B two colon B three colon B four colon B five colon, इस तरीके से आप ब्रैकेट क्लोज करेंगे तो और एंटर दबाएंगे तो तुरंत ही एंटर दबाते ही आपका क्या आ जाएगा, ये सम आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आप क्या कर रहे हैं, टोटल करना चाह रहे हैं, सम करना चाह रहे हैं। तो ये एक्सेल सीट है, आपने यूज की होगी। तो उत्तर यहाँ पर ऑप्शन देख लेते हैं, 350, 300, 450, 400। तो सही उत्तर हमारा क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा 400, क्योंकि यहाँ आप सम पर एंटर, सम का फॉर्मूला लगा करके एंटर दबाएंगे तो आपका 400 आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं 19, which of the following statement is wrong. निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो गलत कथन को हमें रॉन्ग स्टेटमेंट को ढूंढना है। ऑप्शन देख लेते हैं, A deleting a folder also deletes all the files in that folder, B a deleted file can never be restored from the recycle bin, C deleted files always go to the recycle bin, D shift plus delete helps to permanently delete a file from the computer.
तो यहाँ पर रॉन्ग सेंटेंस है, हमें पता लगाना है। रॉन्ग सेंटेंस स्टेटमेंट है वो डी है। Deleted file can never be restored from the recycle bin, ये बात गलत है। आप रिस्टोर कर सकते हैं, पहले डिलीट करेंगे तो वो रिसाइकल बिन में जाएगा, और अगर आप रिसाइकल बिन में उसको वापस लाना चाहते हैं, फोल्डर को वापस लाना चाहते हैं तो उस पर क्लिक करिए। क्लिक करने पर रिस्टोर ऑप्शन पूछेगा, यस कर दीजिए तो जहाँ से वो डिलीट किया उस जगह पर वो वापस रिस्टोर हो जाएगा। तो ये स्टेटमेंट है वो गलत है, वो नेवर बी रिस्टोर्ड है, यस किया जा सकता है। यहाँ पर यस कैन बी रिस्टोर्ड मतलब कैन बी स्टोर्ड है, तो नेवर है वो गलत हो जाएगा। नेवर यहाँ पर गलत हो रहा है, अगर आप नेवर हटा देंगे तो ये भी सही हो जाएगा। बाकी सेंटेंस देख लेते हैं। Deleting a folder also deletes all the files in that folder, तो यहाँ पर आप फोल्डर को डिलीट कर देंगे तो उसके अंदर की सारी फाइलें हैं वो डिलीट हो जाएंगे, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। C deleted files always go to the recycle bin, तो डिलीट करेंगे तो फाइल कहाँ जाएंगी, रिसाइकल बिन में जाएंगी। और D shift plus delete helps to permanently delete a file from the computer, तो अगर आपने शिफ्ट प्लस डिलीट दबाया है तो वो परमानेंटली डिलीट हो जाएगी, वो रिसाइकल बिन में नहीं रहेगी, वो परमानेंटली डिलीट हो जाएगी। तो सारे सेंटेंस है वो सही है, परंतु बी हमारा गलत है और हमारा सही उत्तर भी क्या हो रहा है, बी। अगला सवाल देख लेते हैं twenty, what are the different types of kiosk available. यहाँ पर कियोस्क हैं वो दिए गए हैं। पहला है information kiosk, second self service kiosk, third internet kiosk. तो कौन कौन से कियोस्क पाए जाते हैं, विभिन्न प्रकार के उपलब्ध कियोस्क कौन कौन से हैं, ऑप्शन देख लेते हैं। First and second B, first and third C, second and third D, first second and third. तो सही उत्तर हमारा हो जाएगा D, first second and third. तीनों टाइप तीनों टाइप के कियोस्क पाए जाते हैं। इंफॉर्मेशन कियोस्क भी होते हैं, सेल्फ सर्विस कियोस्क भी होते हैं, इंटरनेट कियोस्क भी होते हैं। मतलब कि डिस्प्ले हो रहा है, आपको सूचनाएं दे रहा है, तो ये इंफॉर्मेशन कियोस्क हो जाएगा। जो ट्रेन की जो ट्रेन की जो ट्रेन की डिस्प्ले ट्रेन का डिस्प्ले बोर्ड है वो क्या होता है, इंफॉर्मेशन कियोस्क होता है, आपको सूचना दे रहा है। या सरकार के द्वारा जो सरकार के द्वारा जो घोषणाएं की जाती हैं वहां पर भी डिस्प्ले किया जाता है कि आपके लिए ये सुविधाएं, ये नियम कानून है वो लागू हैं, तो ये क्या कहलाता है, इंफॉर्मेशन कियोस्क कहलाता है। सेल्फ सर्विस कियोस्क भी होते हैं, आप टिकट निकाल सकते हैं या आप पैसे जमा कर सकते हैं, तो वो क्या हो जाएंगे, आपके सेल्फ सर्विस कियोस्क हो जाएंगे। इंटरनेट कियोस्क भी होते हैं, कई जगह पर इंटरनेट कियोस्क बने होते हैं जहां आप इंटरनेट का यूज कर सकते हैं। तो तीनों टाइप के कियोस्क हैं हमारे देश में भी और पूरे वर्ल्ड में अवेलेबल हैं। सही उत्तर हो जाएगा डी।
Question number 21, which of the following is not a type of read only memory? निम्नलिखित में से कौन सा रीड ओनली मेमोरी का एक प्रकार नहीं है? ऑप्शन देख लेते हैं। A S RAM, B E P ROM, C P R O M, D E E P R O M. तो सही उत्तर हमारा हो जाएगा यहाँ पर A S RAM. S RAM है वो क्या है? रीड ओनली मेमोरी का प्रकार नहीं है। बाकी सारे हैं, ई पी आर ओ एम भी है, पी आर ओ एम है और E E P R O M है, ये सभी रीड ओनली मेमोरी के प्रकार हैं, परंतु ये नहीं है। और एस आर ए एम क्या है? और डियर फ्रेंड्स देख लेते हैं, इन सभी के मतलब समझ लेते हैं। Knowledge मंडली डिस्प्ले बोर्ड आपको बताना चाह रहा है क्या मतलब है सभी के, देख लेते हैं Knowledge मंडली डिस्प्ले बोर्ड क्या कहना चाह रहा है। सबसे पहले देखते हैं ए में क्या दिया था, S R A M static RAM is random access memory, RAM that retains that data bits in its memory as long as power is being supplied. तो एस रैम है वो जब तक पावर सप्लाई होगी वो डेटा को बिट्स में स्टोर करके रखता है। तो ये बात है, एस रैम है वो रीड ओनली एक्सेस में, रीड ओनली मेमोरी से रिलेटेड नहीं है, ये डेटा को स्टोर करती है जब तक कि पावर सप्लाई रहती है। तो बहुत अच्छी बात यहाँ पर स्टेटिक रैम मतलब एस आर ए एम के बारे में बताया है। बी देख लेते हैं, ई पी आर ओ एम का मतलब क्या होता है? Read only memory, form of computer memory that does not lose its content when the power supply is cut off and that can be erased and reused. तो यहाँ पर E P ROM, E P ROM है वो उसका क्या मतलब है कि पावर सप्लाई कट होने के बाद में भी ये रहती है और इसको आप इरेज्ड कर सकते हैं, रीयूज्ड कर सकते हैं। सी में पी आर ओ एम का मतलब को क्या होता है? प्रोग्रामेबल, पी आर ओ एम का मतलब क्या होता है? Programmable read only memory. P R O M is read only memory ROM that can be modified once by a user. तो एक बार आप उसको मॉडिफाई कर सकते हैं। और ई ई पी आर ओ एम का मतलब होता है E E P R O M also E two P R O M stands for electrically erasable programmable read only memory and is a type of non volatile memory. तो इस तरीके से ये सभी टाइप है, मैं आपको साथ में ही बता रहा हूं क्योंकि आने वाली परीक्षा में इससे संबंधित अगर क्वेश्चन आ गया तो आप निश्चित रूप से कर सकते हैं। आगे का सवाल देख लेते हैं और बिल्कुल एक नई चीज आ गई है, कॉम्प्रिहेंशन, मतलब कि पीसा बेस्ड क्वेश्चन आ गए हैं। पहले आपको पैराग्राफ पढ़ना है और पैराग्राफ के बाद में आप उसको सॉल्व करेंगे, क्या इसमें पैराग्राफ में पैसेज में आपको आंसर मिलेगा या नहीं मिलेगा। बिल्कुल एक नया और लेटेस्ट ट्रेंड नवोदय विद्यालय ने अडॉप्ट किया है, जहां पर परीक्षा में क्या ये उलझाने के लिए है या आपकी सुविधा के लिए बनाया गया है। कॉम्प्रिहेंशन पर बेस्ड क्वेश्चन आ गया, जीके में भी कॉम्प्रिहेंशन पर बेस्ड क्वेश्चन आ गए थे और रूल्स में भी कॉम्प्रिहेंशन से रिलेटेड क्वेश्चंस आ गए थे। तो क्या यहाँ पर मायने हैं उसको पूरे को समझ लेते हैं। कॉम्प्रिहेंशन को निम्नलिखित गद्यांश को पढ़ करके संदर्भ जानकारी को समझें और दिए गए संदर्भ से संबंधित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। तो सबसे पहले हम संदर्भ पढ़ लेते हैं, यहाँ पर गद्यांश को पढ़ लेते हैं। पेज फॉर्मेटिंग पेज का एक लेआउट है जब इसे प्रिंटर का उपयोग करके प्रिंट किया जाता है। वर्ड विभिन्न प्रकार के पेज लेआउट और फॉर्मेटिंग विकल्प प्रदान करता है, जैसे पेज अभिविन्यास, पेज ओरिएंटेशन, कागज का आकार और पेज मार्जिन। इस पर निर्भर करता है कि आप अपने डॉक्यूमेंट को कैसे दिखाना चाहते हैं। दो पेज ओरिएंटेशन विकल्प होते हैं, लैंडस्केप और पोर्ट्रेट, लेकिन इसे पेज लेआउट टैब से लैंडस्केप में बदला जा सकता है। अधिकतर डॉक्यूमेंट पोर्ट्रेट मोड में प्रिंटेड होते हैं, हालांकि मॉनिटर में लैंडस्केप डिस्प्ले होता है। डिफॉल्ट रूप से एक नए डॉक्यूमेंट का पेज आकार 8.5 इंच टू इंटू 11 इंच होता है। हालांकि एमएस वर्ड कई पूर्व निर्धारित पेज आकार विकल्प प्रदान करता है, लेकिन आपको ये देखने के लिए हमेशा जांचना चाहिए कि आपका प्रिंटर किस पेज आकार को समायोजित कर सकता है। मार्जिन रिक्त स्पेस होती है जो किसी डॉक्यूमेंट के ऊपर, नीचे और बाएं और दाएं पक्षों पर छोड़ी जाती है। पेज मार्जिन एक डॉक्यूमेंट को साफ सुथरा और व्यावसायिक बनाती है। वर्ड में प्रत्येक पेज में स्वचालित रूप से एक इंच का मार्जिन होता है। तो इस तरीके से यहाँ पर प्रिंट जो कमांड दी जाती है उसके बारे में इसमें पैसेज में बताया गया, गद्यांश में बताया गया है किस तरीके से प्रिंट पेज आप देंगे, प्रिंट देंगे, लेआउट बताए गए, मार्जिन बताए गए, साइज बताई है, उस तरीके से पूरी चीजें यहाँ पर बताई गई हैं। तो क्या इससे संबंधित क्वेश्चन होंगे और इसमें आंसर छुपा होगा या नहीं छुपा होगा, देख लेते हैं। Question number 22, according to the given passage what are landscape and portrait. दिए गए गद्यांश के अनुसार लैंडस्केप और पोर्ट्रेट क्या है। लैंडस्केप यहाँ पर शब्द आया, पोर्ट्रेट भी शब्द आया, तो क्या चीजें हैं ऑप्शन देख लेते हैं। A word art option, B slide layout option, C page orientation option, D style options in horizontal alignment. तो सही उत्तर ये क्या हो जाएगा हमारा, सी हो जाएगा, पेज ओरिएंटेशन। आप इसमें पहले देखिए लैंडस्केप और पोर्ट्रेट क्या है, इससे पहले वाले इसमें देख लीजिए, पैसेज में देख लीजिए क्या बताए गए हैं। यहाँ पर पेज ओरिएंटेशन ये शब्द आ गया, पेज ओरिएंटेशन है वो क्या बताया गया है, लैंडस्केप और पोर्ट्रेट के बारे में यहाँ शब्द आ गए हैं। तो पेज ओरिएंटेशन मतलब कि बिल्कुल समझ में आ गया कि आपका उत्तर है वो इसमें मिल रहा है। पेज ओरिएंटेशन ऑप्शन है वो बताता है लैंडस्केप और पोर्ट्रेट है, तो सही आपका यहाँ हो जाएगा कि आप किस तरीके से प्रिंट लेना चाहते हैं, लैंडस्केप लेना चाहते हैं या पोर्ट्रेट लेना चाहते हैं। ये क्या बता रहा है, पेज ओरिएंटेशन के द्वारा बताया जा रहा है। तो सही उत्तर हमारा हो जाएगा सी।
अगला सवाल देख लेते हैं, कॉम्प्रीहेंशन से रिलेटेड है। निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर संदर्भ जानकारी को समझें और दिए गए संदर्भ से संबंधित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। कंप्यूटर के सभी भौतिक भाग जैसे कि keyboard, monitor, system unit, mouse, printer, microprocessor, जिन्हें आप देख या छू सकते हैं, हार्डवेयर कहलाते हैं। कंप्यूटर के वे सभी भाग जो अदृश्य रूप से कार्य करते हैं सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। आमतौर पर कंप्यूटर में फीड किए गए प्रोग्राम को सॉफ्टवेयर कहा जाता है। फर्मवेयर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का मिश्रित रूप है, मतलब कि दो चीजें निकल के आ गई यहाँ पर, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर। और फर्मवेयर क्या है, इन दोनों का मिश्रित रूप है। फर्मवेयर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का मिश्रित रूप है। ये सॉफ्टवेयर को संदर्भित करता है जिसे आमतौर पर निर्माता द्वारा मशीन, डिवाइस या माइक्रोचिप में स्थायी रूप से स्थापित इंस्टॉल किया जाता है। फर्मवेयर को विशेष प्रकार की मेमोरी में स्टोर किया जाता है जिसे फ्लैश रोम आर ओ एम कहा जाता है। कंप्यूटर का बाहरी भाग जिसे बिना कंप्यूटर खोले देखा जा सकता है स्किनवेयर कहलाता है। तो कंप्यूटर के आंतरिक भाग जो केवल अनस्क्रूइंग पेज खोलने के बाद देखे जा सकते हैं, स्किनवेयर नहीं है। तो कहने का मतलब यहाँ क्या चीजें निकल के आ गई हैं, हार्डवेयर क्या होता है, सॉफ्टवेयर क्या होता है, ये चीजों को आप छू सकते हैं, आप महसूस कर छू रहे हैं, आप देख पा रहे हैं, तो वो क्या है, हार्डवेयर है। और जिनको आप छू नहीं सकते परंतु आपको दिख रहे हैं, डिस्प्ले हो रहे हैं, तो वो क्या कहलाते हैं, आपके अदृश्य जो अदृश्य भाग होते हैं उनको आप सॉफ्टवेयर बोलते हैं। और फर्मवेयर एक नया टाइप का यहाँ पर सिस्टम आया है। तो फर्मवेयर क्या है, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के मिश्रित रूप है, उसको हम फर्मवेयर कहते हैं। और चौथा शब्द जो निकल के आया यहाँ पर हमने देखा हार्डवेयर, इसके बाद में सॉफ्टवेयर, फर्मवेयर, और चौथे टाइप का जो शब्द निकल के आया वो स्किनवेयर कहलाता है। जो आप कंप्यूटर का बाहरी भाग बिना कंप्यूटर खोले देखा जा सकता है उसको आप क्या बोल रहे हैं, स्किनवेयर। तो पैसेज से रिलेटेड क्वेश्चन देख लेते हैं। 23 which of the following program is as permanent as hardware and stored in ROM. निम्न में कौन सा प्रोग्राम हार्डवेयर के जैसा स्थायी होता है और रोम में संग्रहित होता है? तो यहाँ देख लेते हैं option A software, B skinware, C firmware, D adware. सही उत्तर हो जाएगा सी फर्मवेयर। जहां पर कि क्या हो रहा है, प्रोग्राम हार्डवेयर है और स्थायी होता है, उसको रोम में संग्रहित किया जा सकता है, तो वो कहलाता है फर्मवेयर कहलाता है। डियर फ्रेंड्स, आपने देखा या पैसेज में आप देख लीजिए, पैसेज यहाँ बताया गया है कि यहाँ पर फर्मवेयर के बारे में बताया गया है, स्किनवेयर के बारे में, सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर। इसका मतलब है कि कुछ हिंट है वो आंसर यहाँ पर आप ले सकते हैं, इसके पैसेज से आप आंसर ले सकते हैं। तो सही उत्तर हमारा हो जाएगा सी, फर्मवेयर। ये देख लीजिए फर्मवेयर आ गया, सी उत्तर सही हो जाएगा। अगला कॉम्प्रिहेंशन देख लेते हैं। जैसे ही हम फाइल एक्सप्लोरर में रिबन आधारित विकल्पों के साथ आगे बढ़ते हैं, हम सॉर्ट बाई विकल्प पाते हैं। आपके कंप्यूटर में फाइलों और फोल्डरों को एक निश्चित सॉर्टिंग नियम के अनुसार व्यवस्थित किया जाता है। आप base sort by option, sort by option पर क्लिक करके इसके स्वरूप को बदल सकते हैं। ये फोल्डर या लाइब्रेरी के लिए सॉर्टिंग विकल्पों के साथ एक ड्रॉप डाउन मेनू खोलता है जो वर्तमान में फाइल एक्सप्लोरर में खुला है। यदि आप समूह बनाने के लिए छटाई की एक और लेयर लागू करना चाहते हैं तो ग्रुप बाई विकल्प चुने। आप फिर से नाम, दिनांक और प्रकार, आकार, टैग और अन्य जैसे समूहीकरण नियमों का एक सेट के साथ एक ड्रॉप डाउन ऑप्शन बॉक्स देखेंगे। आप व्यू टैब से अपनी फाइलों के स्वरूप को बदल सकते हैं। व्यू टैब आपके पीसी में सभी फाइलों और फोल्डरों को की को व्यवस्थित करने में मदद करता है। ये फाइलों को प्रदर्शित करने के तरीके को छांटने के लिए विकल्प प्रदान करता है। जब आप इस टैब को सक्रिय करते हैं तो आप विंडो के लेआउट, फाइलों, वर्तमान व्यू को बदलने का या स्क्रीन पर दिखाई देने वाली कुछ चीजों को छिपाने के लिए विभिन्न समूह देखेंगे। लेआउट समूह के भीतर आपकी फाइलें स्क्रीन पर कैसे प्रदर्शित होती है, इसे बदलने के लिए उपलब्ध विकल्पों में से किसी एक पर क्लिक करें। इसे बदलने के लिए उपलब्ध विकल्पों में से किसी एक पर क्लिक करें। आप उपलब्ध विकल्पों में से किसी एक पर होवर करके पुष्टि करने से पहले लेआउट का पूर्वावलोकन भी कर सकते हैं। अपने कंप्यूटर पर डेस्कटॉप आइकॉन का आकार बदलने के लिए व्यू विकल्प चुनें और अपने कंप्यूटर पर आइकॉन के आकार को समायोजित करने के लिए किसी भी डिस्प्ले आइकॉन विकल्प का चयन करें। अब यदि आपने व्यू टैब पर डिटेल्स पेन को सक्रिय कर दिया है तो आप वास्तव में एक निश्चित फाइल के लिए दिखाई देने वाले विवरण को संपादित कर सकते हैं। डिटेल्स पेन पर दिखाई देने वाले विवरणों को संपादित करने के लिए पेन से ही स्पेसिफिक डिटेल पर क्लिक करें। डॉक्यूमेंट के लिए आप वास्तव में title, author, tag, categories, content status, content size, subject और कमेंट्स आदि को बदल सकते हैं, लेकिन छवियों, इमेज को तस्वीर के लिए आप केवल डेट टेकन विवरण बदल सकते हैं, अन्य नहीं। तो पैसेज में यहाँ पर बताया गया है कि आप किस तरीके से रिबन विकल्प को यूज करते हैं और क्या-क्या चीजें कर सकते हैं, सॉर्टिंग कर सकते हैं, क्या चीज बदल सकते हैं, कौन सी चीज को आप होवर कर सकते हैं, आप व्यू कर सकते हैं। तो इससे संबंधित क्वेश्चन है वो देख लेते हैं। आगे क्या क्वेश्चन आया है, क्वेश्चन देख लेते हैं। 24, which of the following tab contains ग्रुप बाई पेन। निम्न में से किस टैब में ग्रुप बाई पेन शामिल होता है? तो पैसेज में ग्रुप बाई भी बताया गया है। यहाँ पर देख लेते हैं ऑप्शन क्या है, A home, B view, C new, D file. तो सही उत्तर यहाँ पर ग्रुप बाई का मतलब क्या है, व्यू है। ग्रुप बाई का मतलब पेन में शामिल होगा, व्यू शामिल होगा। सही उत्तर हो जाएगा बी। अगला वो कॉम्प्रिहेंशन देख लेते हैं। ऑप्टिकल डिस्क एक रिमूवेबल डिस्क होती है जिस पर लेजर बीम की मदद से डेटा लिखा और पढ़ा जाता है। चूंकि ऑप्टिकल डिस्क का भंडारण घनत्व बहुत बड़ा होता है और संबंधित लागत तुलनात्मक रूप से कम होती है। कुछ ऑप्टिकल डिस्क का उपयोग डिजिटल डेटा भंडारण के लिए भी किया जाता है। हालांकि प्रमुख नुकसान यह है कि ऑप्टिकल डिस्क स्थायी भंडारण डिवाइस होती है, इसलिए उनका इनका पुनः उपयोग नहीं किया जा सकता है। हमारे लिए उपलब्ध विभिन्न ऑप्टिकल डिस्क इस प्रकार है: CD ROM, CDR, CDRW, DVD ROM. CD ROM या compact disc read only memory का उपयोग पीसी उपयोगकर्ता फ्री रिकॉर्डेबल टेक्स्ट, ग्राफिक्स और साउंड को स्टोर करने के लिए करते हैं। निर्माण के समय रिकॉर्ड की गई डिस्क की सामग्री को उपयोगकर्ता द्वारा लिखा या मिटाया नहीं जा सकता। सीडीआर या कॉम्पैक्ट डिस्क रिकॉर्डेबल को केवल एक बार लिखा जा सकता है। सीडीआर डिस्क से डेटा को न तो फॉर्मेट किया जा सकता है, नहीं हटाया डिलीट किया जा सकता है, लेकिन इसे कई बार पढ़ा जा सकता है। यदि डेटा डिस्क पर ठीक से नहीं लिखा गया है तो इसे ठीक नहीं किया जा सकता है। ऐसे सीडीआर को कभी-कभी कोस्टर कहा जाता है। सीडीआरडब्ल्यू या कॉम्पैक्ट डिस्क रीराइटेबल एक इरेजेबल ऑप्टिकल डिस्क होती है और इसे कई बार लिखा जा सकता है। सीडीआरडब्ल्यू पर बर्न किए गए डेटा को बदला नहीं जा सकता है, लेकिन इसे मिटाया जा सकता है। डीवीडी डीवीडी रोम या digital versatile disc read only memory के साथ बहुत बड़ी क्षमता वाली सीडी स्टाइल डिस्क है। रीड ओनली डीवीडी डिस्क में डेटा को बदला, लिखा या मिटाया नहीं जा सकता है, इसलिए डीवीडी रोम डेटा फाइलों को स्थायी रूप से संग्रहित करती है और इसे आमतौर पर बड़े सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन को संग्रहित करने के लिए उपयोग किया जाता है। तो इससे पहले Knowledge मंडली डिस्प्ले बोर्ड ने आपको CD ROM, CDR, CDRW, DVD R ROM इस सब बारे में बता दिया। यहाँ पर पैसेज में भी सारी चीजों को डिटेल में बताया है और इससे संबंधित क्या क्वेश्चन आ गया है देख लेते हैं, क्या क्वेश्चन बताया गया है, क्वेश्चन देख लेते हैं पैसेज से आधारित। Twenty fifth, based on the given passage identify whether the given statements are true or false. तो स्टेटमेंट देख लेते हैं। पहला, ऑडियो और software data recorded at the time of creation in CD ROM is writable और erasable would not qualify. Second, a CDR is a writable disk that allows you to write information on a disk once and read it multiple times is enable.
is enabled. Third, CD ROM is not a permanent storage medium. तो कौन कौन सी चीजें हैं वो ठीक है। ऑप्शन देख लेते हैं, A first wrong, second wrong, third wrong, B first correct, second correct, third correct, C first correct, second correct, third wrong, D first right, second wrong, third wrong. तो सही उत्तर हमारा हो जाएगा C, first correct, second correct and third wrong. इसमें पहला है वो ठीक है, ऑडियो और software data recorded at the time of creation in CD ROM is writable और इरेजेबल वुड नॉट क्वालिफाई, ये ठीक नहीं है। और सेकंड है a CDR is a writable disc that allows you to write information on a disc once, एक बार लिख सकते हैं, and read it multiple times is enabled. तो ये ठीक है। इसमें पैसेज में भी हमने ये बातें देखी, सीडी रोम का मतलब क्या है, सीडीआर का मतलब क्या है, ये बातें बताई। हमारा सही उत्तर हो जाएगा C. Question number 26, which of the following options best defines the coaster? निम्न में से कौन सा विकल्प कोस्टर को सर्वोत्तम रूप से परिभाषित करता है? तो यहाँ हमने पैसेज में देखा, पैसेज से आंसर मिल रहे हैं हमको, इसलिए बहुत बड़ा बदलाव है। आपको पैसेज पूरा ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। कंप्यूटर से रिलेटेड है परंतु पैसेज से उत्तर आपको मिल रहे हैं। उससे पहले हमने देखा CD ROM, CDR, CD R W, इनके मतलब बताए हुए थे। कोस्टर एक शब्द आया था, कोस्टर शब्द आया था, सीडीआर से संबंधित कोस्टर शब्द आया था। देख लेते हैं क्या मतलब है। A recordable disk that gets damaged after burn fails, B a window a Windows initiation file, C an operating system that links an application to a computer's hardware, C a GUI based batch processing system. तो क्या है कोस्टर, देख लेते हैं answer A, a recordable disk that gets damaged after burn fails, मतलब कि आपने सीडीआर में लिखना चाहा तो लिखने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा, उसको बर्न करना होगा, और बर्न करने के बाद में आपने उसमें लिखना चाहा तो वो फेल हो गया या लिखा हुआ गलत हो गया तो उसको आप बदल नहीं सकते, और ये प्रोसेस है वो क्या कहलाती है, कोस्टर कहलाती है। तो ये पैसेज में बहुत क्लियर बताया गया था। हमारा सही उत्तर हो जाएगा ए। अगला पैसेज देख लेते हैं, कॉम्प्रिहेंशन देख लेते हैं। कंप्यूटर को विभिन्न मापदंडों के आधार पर वर्गीकृत किया जाता है। उद्देश्यों के आधार पर सामान्य और विशेष प्रयोजन के कंप्यूटर होते हैं। हार्डवेयर डिजाइन और प्रकार के आधार पर एनालॉग, डिजिटल और हार्ड हाइब्रिड कंप्यूटर के रूप में कंप्यूटर को वर्गीकृत करते हैं। तो कहने का मतलब है कि उद्देश्यों के आधार पर या प्रयोजन के आधार पर कंप्यूटर अलग-अलग होते हैं। यहाँ पर हार्डवेयर डिजाइन की बात करें तो एनालॉग टाइप के, डिजिटल और हाइब्रिड कंप्यूटर होते हैं।
आकार के आधार पर कंप्यूटर चार प्रकार के होते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताई गई है, चार प्रकार के होते हैं। पहला जो आकार का प्रकार है वो सुपर कंप्यूटर है। सभी कंप्यूटरों में सबसे शक्तिशाली, तेज और बहुत महंगा होता है। ये बड़ी मात्रा में डेटा को संसाधित करता है, तो ये भी विशेषता है कि बड़ी मात्रा में डेटा को संसाधित कर सकता है और बहुत तेजी से बड़ी मात्रा में गणना कर सकता है। सुपर कंप्यूटर बहुत बड़े डेटाबेस वाली एप्लीकेशन के लिए उपयोगी होते हैं। सुपर कंप्यूटर के उदाहरण है C R A Y first, E T A A ten आदि। मेन फ्रेम कंप्यूटर दूसरा टाइप है। मेन फ्रेम कंप्यूटर यहाँ पर है, बड़े कंप्यूटर होते हैं जो बहुत अधिक सूचना संग्रहित कर सकते हैं, बहुत अधिक सूचना संग्रहित कर सकते हैं और एक समय में एक कई कार्य कर सकते हैं, मतलब बहुत बड़ी सूचना संग्रहित कर सकते हैं और एक समय में कई सारे कार्य कर सकते हैं। इसमें कई प्रोसेसर भी होते हैं, मतलब मेन फ्रेम में कई प्रोसेसर भी होते हैं और मुख्य रूप से बड़ी सूचना प्रसंस्करण प्रसंस्करण कार्यों के लिए इसका उपयोग किया जाता है। क्यों किया जाता है? बड़ी सूचना प्रसंस्करण के लिए इसका उपयोग किया जाता है। मेन फ्रेम कंप्यूटर भी काफी महंगे होते हैं। मेन फ्रेम कंप्यूटर का उपयोग बड़े संस्थानों जैसे सरकार, बैंकों और बड़े निगमों में किया जाता है। सभी कंप्यूटर में सबसे छोटे माइक्रो कंप्यूटर के विकास के कारण, तो तीसरा टाइप माइक्रो कंप्यूटर यहाँ पर आ गया है। माइक्रो कंप्यूटर के विकास के कारण मेन फ्रेम की लोकप्रियता धीरे धीरे कम हो रही है। एक माइक्रो कंप्यूटर अपनी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के लिए सिंगल चिप का उपयोग करता है, हालांकि इसे कभी-कभी पर्सनल कंप्यूटर के रूप में संदर्भित करते हैं। माइक्रो जो कंप्यूटर होता है उसको पर्सनल कंप्यूटर के रूप में भी संदर्भित किया जाता है, बोला जाता है। किसी भी प्रकार का छोटा कंप्यूटर जैसे कि desktop computer, laptop, tablet, smartphone आदि माइक्रो कंप्यूटर के उदाहरण है। उदाहरण समझ लीजिए, डेस्कटॉप, लैपटॉप, स्मार्टफोन है, ये क्या है? माइक्रो कंप्यूटर के उदाहरण है। वे छोटे व्यवसायों, घरों, कक्षाओं के लिए उत्कृष्ट होते हैं। मिनी कंप्यूटर एक मेन फ्रेम, यहाँ चौथे टाइप का जो कंप्यूटर है मिनी कंप्यूटर एक मेन फ्रेम और एक माइक्रो कंप्यूटर के बीच का आकार है। मतलब मेन फ्रेम और माइक्रो कंप्यूटर के बीच का आकार का जो कंप्यूटर होता है उसको मिनी कंप्यूटर बोलते हैं। पावर स्पीड, भंडारण क्षमता आदि में मध्यवर्ती होते हैं। छोटे संगठनों द्वारा माइक्रो कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। एनालॉग कंप्यूटर ऐसे कंप्यूटर होते हैं जिन्हें एनालॉग डेटा को प्रोसेस करने के लिए डिजाइन किया गया है। वे वोल्टेज, दाब, विद्युत प्रवाह, तापमान जैसी भौतिक इकाइयों को मापते हैं, उन्हें अंकों में परिवर्तित करते हैं। एनालॉग कंप्यूटर आंकड़ों को स्टोर नहीं करते। ये बहुत ही बड़ी बात है। एनालॉग कंप्यूटर है क्या नहीं करते? एनालॉग कंप्यूटर है आंकड़ों को स्टोर नहीं कर सकते हैं। स्पीडोमीटर और मरकरी थर्मामीटर एनालॉग कंप्यूटर के उदाहरण है। तो पांचवें टाइप यहाँ पर एनालॉग कंप्यूटर है, जैसे कि स्पीडोमीटर है जो स्पीड मापते हैं, मरकरी कंप्यूटर, मरकरी थर्मामीटर है वो क्या करता है, आपके तापमान को या तापमान को नापने में काम आता है। डिजिटल कंप्यूटर उच्च गति, हाई स्पीड हाई स्पीड पर गणना और तार्किक प्रचालन करने के लिए डिजाइन किया गया है। वे इलेक्ट्रॉनिक संकेतों पर चलते हैं और गणना के लिए द्विआधारी अंक पद्धति का उपयोग करते हैं। डेस्कटॉप या लैपटॉप डिजिटल कंप्यूटर के बेहतरीन उदाहरण है। हाइब्रिड कंप्यूटर में एनालॉग और डिजिटल कंप्यूटर दोनों की विशेषताएं होती हैं। यह एनालॉग कंप्यूटर की तरह तेज होता है और इसमें डिजिटल कंप्यूटर की तरह मेमोरी और सटीकता होती है। तो कंप्यूटर के प्रकार है यहाँ पर बताए गए, बहुत अच्छा सा डिटेल में यहाँ समझाया गया है क्या इस पर आधारित क्वेश्चन बनते हैं। क्वेश्चन देख लेते हैं। 27 state desktop and tablet belong to which of the following type of computer. बताएं कि डेस्कटॉप और टैबलेट निम्न में से किस प्रकार के कंप्यूटर से संबंधित है। बिल्कुल स्पष्ट बताया गया था पैराग्राफ में। डेस्कटॉप और टैबलेट है वो कौन से प्रकार के टैबलेट हैं, कंप्यूटर हैं, वो ऑप्शन में देख लेते हैं। A super computer, B main frame computer, C mini computer, D micro computer. तो पैसेज आपने ध्यान से पढ़ा है तो निश्चित रूप से डेस्कटॉप और टैबलेट है वो किस प्रकार के कंप्यूटर हैं, डी माइक्रो कंप्यूटर कहलाते हैं। माइक्रो माइक्रो कंप्यूटर टाइप के कंप्यूटर होते हैं डेस्कटॉप, टैबलेट और मोबाइल है वो भी माइक्रो कंप्यूटर कहलाते हैं। सही उत्तर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर 28 उसी से संबंधित क्वेश्चन है 28, which of the following statement is wrong about mini computer. तो मिनी कंप्यूटर के बारे में भी बहुत ही स्पष्ट बताया गया था पैसेज में, देख लेते हैं हिंदी अर्थ। निम्न में से कौन सा कथन मिनी कंप्यूटर के बारे में गलत है, तो कथन देख करके आप गलत पता लगा सकते हैं। ऑप्शन देख लेते हैं, A mini computers are medium sized computers, B mini computers are cheaper than micro computers, C storage and speed in mini computer is less than mainframe computer and super computer, D mini computers are multi super multi user computers. तो सही उत्तर यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा बी। ये बात गलत है। Mini computers are cheaper than micro computers. तो माइक्रो कंप्यूटर तो जिसको हमने देखा कि डेस्कटॉप है, लैपटॉप है या मोबाइल फोन है, वो भी क्या है, माइक्रो कंप्यूटर है। जबकि मिनी कंप्यूटर है वो माइक्रो कंप्यूटर और मेन फ्रेम कंप्यूटर है। मेन फ्रेम कंप्यूटर इन दोनों के बीच का कौन होता है, माइक्रो कंप्यूटर और मेन फ्रेम कंप्यूटर के बीच का होता है कौन, मिनी कंप्यूटर होता है। तो निश्चित रूप से ये माइक्रो कंप्यूटर से सस्ता नहीं हो सकता है, ये सेंटेंस गलत हो रहा है, बाकी सारे ठीक हो रहे हैं। यहाँ पर बी गलत हो रहा है, mini computers are medium sized computer है, ये बात ठीक है। Storage and speed in mini computers is less than mainframe computers and super computer, इनसे कम होगी स्टोरेज और स्पीड। और सेकंड है, और डी देख लीजिए, mini computers are multi user computer system, तो ये भी ठीक है, मल्टी यूजर कंप्यूटर सिस्टम का यूज करते हैं क्योंकि उनमें मिला जुला रूप होता है। और बी यहाँ पर सेंटेंस गलत हो रहा है और हमारा उत्तर भी बी हो रहा है।
पैसे से संबंधित आगे का क्वेश्चन है 29, which of the following statements about analogue computers is incorrect. Analogue computer के बारे में गलत क्या बताया है? सही तो वहां हमने देख लिया था, हमें ढूंढना है गलत क्या है एनालॉग कंप्यूटर के बारे में। एनालॉग कंप्यूटर के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो ऑप्शन देख लेते हैं। A, it is one of those computers which is used in scientific and industrial applications is done. B, it can store data. C, it is a computer with limited memory. D, it is a computer that is used to process different changing data continuously is done. तो कौन सी चीज है एनालॉग कंप्यूटर के बारे में गलत है? बी गलत है, इट कैन स्टोर डाटा। बहुत क्लियर बताया गया था कि एनालॉग कंप्यूटर है वो डाटा को स्टोर नहीं करते हैं, बाकी चीजें हैं वो करते हैं। मरकरी थर्मामीटर देखा तो मरकरी थर्मामीटर आपको टेम्परेचर बता देगा, स्पीडोमीटर है आपकी स्पीड बता देगा गाड़ी की, परंतु वो क्या स्पीड रही वो एनालॉग कंप्यूटर है वो नहीं बताएगा। तो ये बात है वो गलत हो रही है कि डाटा को स्टोर करता है नहीं करता है। बाकी सेंटेंस है is one of those computers which is used in scientific and industrial application is done, मतलब कि साइंटिफिक और इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन में इसका यूज होता है। इसके बाद में it is a computer with limited memory, बहुत कम मेमोरी इसमें होती है। It is a computer that is use to process different changing data continuously is done, मतलब जो चेंजिंग डाटा है उनको लगातार बदलते हुए, तापमान बदलता है तो आपको वो बताते रहेगा, स्पीड बदलती है तो बताते रहेगा, परंतु डाटा को स्टोर नहीं करता। सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा B. Dear friends, last question देख लेते हैं, कंप्यूटर पर बेस्ड लास्ट क्वेश्चन है और ये पैसेज जो लास्ट का पैसेज था उसी पर आधारित है। थर्टीएथ क्वेश्चन देख लेते हैं। Read the above passage and state which of the following statements are false. तो हमने पैसेज को पढ़ लिया है, यहाँ पर कौन सा स्टेटमेंट गलत हो रहा है, उपरोक्त गद्यांश को पढ़ें और बताएं कि निम्न में से कौन सा कथन गलत है। ऑप्शन देख लेते हैं। A, super computers are large systems designed to solve complex problems. B, super computers generate huge output data. C, super computers are cheap. D, super computers are very large machines. तो यहाँ पर सही उत्तर आपको निश्चित रूप से पैसेज पढ़ा है तो समझ में आ गया है, सही उत्तर हो रहा है C, super computers are cheap. Super computers है वो तो सबसे महंगे हैं, ये सेंटेंस गलत हो रहा है, बाकी सारी चीजें सही है। Super computers are large system design to solve complex problems को सॉल्व करने के लिए बनाए गए हैं। Super computers generate huge output data, मतलब बहुत बड़ी विशालकाय डेटा को वो बाहर निकालते हैं। और साथ में ही D, super computers are very large machine, बहुत बड़ी मशीनें होती हैं, परंतु ये चीप नहीं हो सकते। ये स्टेटमेंट सी गलत हो रहा है और हमारा उत्तर भी हो रहा है सी।
इस तरीके से फ्रेंड्स हमने क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं basic knowledge of computer operation पर है और ये पूछे गए थे स्टेनोग्राफर में नवोदय विद्यालय के द्वारा 2022 में रिसेंटली अभी परीक्षा हुई है, उसमें ये क्वेश्चन पूछे गए। डियर फ्रेंड्स, कंप्यूटर से रिलेटेड बहुत आसान क्वेश्चन आते थे, सिंगल लाइनर क्वेश्चन आते थे, सिंपल क्वेश्चन पूछे जाते थे, परंतु यहाँ पर पूछे गए हैं कि आप अगर कंप्यूटर का यूज कर रहे हैं तो ही उत्तर दे सकते हैं, ऐसा नहीं कि रटे रटाए कहीं से भी थ्योरी पढ़ ली, थ्योरेटिकल क्वेश्चन यहाँ पर नहीं पूछे गए। आपको जो चीजें आती है उससे संबंधित ही क्वेश्चन पूछे गए, आपके डेली यूज के क्वेश्चन पूछे गए। और पैसेज है, ये एक बिल्कुल नया इनोवेशन है, पैसेज में से क्वेश्चन मिल रहे हैं, क्वेश्चन के आंसर मिल रहे हैं, पैसेज में से आंसर मिल रहे हैं, तो पैसेज को ध्यान से पढ़िए। पहले हिंदी इंग्लिश, इंग्लिश में पैसेज आते थे, परंतु यहाँ पर आपको पैसेज है वो मिल रहे हैं और उसमें उत्तर भी ढूंढे जा सकते हैं, इसलिए पैसेज को ध्यान से पढ़िए और उत्तर को आप निकाल करके और अपने सिलेक्शन को निश्चित करवाइए। Thanks for watching my video on basic knowledge of computer operation. और Knowledge मंडली डिस्प्ले बोर्ड आपसे कुछ कहना चाह रहा है तो जरूर देखिए Knowledge मंडली डिस्प्ले बोर्ड क्या कहना चाह रहा है। Knowledge मंडली ला रहा है सबसे विश्वसनीय और प्रमाणिक अध्ययन सामग्री जो कि जरूरी है LDC, UDC, OS, ASO, SO, vice principal, principal, AC, DC आदि पदों के लिए। और ये जरूरी है जैसे कि NVS, KVS, EMRS, NCT conducted by UPSC and other departments. Please watch next 30 questions on reasoning ability of Assistant Section Officer Exam 2020 in coming videos.